हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 3.2 का Question number 8। तो Question number 8 क्या है, which of the following numbers are prime. यहाँ पे ये हमारे चार नंबर्स दे रखे हैं और हमसे पूछा है कि इनमें से कौन सा नंबर प्राइम होगा। तो यहाँ पे सॉल्यूशन देख लेते हैं। यहाँ पे ए वाला पार्ट देखो, ये 23 है। 23 प्राइम नंबर क्या होता है कि जिसके पास सिर्फ और सिर्फ 1 और नंबर इटसेल्फ, ये दो फैक्टर हों, ठीक है, तो हम बोलेंगे कि ये नंबर क्या है, प्राइम है। अब फैक्टर हमारे क्या होते हैं, ऐसे नंबर्स के जिनके टेबल में ये नंबर आ जाए। लेकिन अगर हम 2 से लेकर 12 तक कोई भी नंबर का अगर हम टेबल पढ़ें तो उसमें 23 कभी नहीं आएगा। तो इसका मतलब 23 हमारा क्या है, प्राइम नंबर है। बी वाला देखते हैं, 51। अब यहाँ पे देखो डिविजिबिलिटी क्राइटेरिया लगाएंगे तो 5 प्लस 1 is equals to 6, और 6 हमारा क्या है, 3 से डिविजिबल है, इसका मतलब 51 हमारा 3 से डिविजिबल होगा। तो यहाँ पे 3 जो है वो इसका फैक्टर हो गया 51 का, तो इसीलिए ये हमारा प्राइम नंबर नहीं रहा। 37 की अगर हम बात करें तो 37 ये है हमारा। अब 37 का अगर हम फैक्टर की बात करें तो फैक्टर हमारे क्या होते हैं कि जिनके टेबल में 37 आ जाए, तो हम 2 से लेकर 18 तक कोई भी टेबल पढ़ें तो उसमें हमें 37 कभी नहीं मिलेगा। तो इसका मतलब ये हुआ ये हमारा प्राइम नंबर है। डी वाला देख लेते हैं, 26, यहाँ पे ये हमारा 2 से डिविजिबल हो जाएगा क्योंकि अगर हम इसको 2 से डिवाइड करें तो हमें 13 मिल रहा है। तो 2 और 13 हमारे इसके फैक्टर्स हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये हमारा प्राइम नंबर नहीं रहा, क्योंकि प्राइम नंबर के लिए दो ही फैक्टर होते हैं, एक होता है 1 और एक होता है नंबर इटसेल्फ। क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में हम करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।